एक गाम हतु तेमा एक गरीब मानस रहेतो हतो। एने साथ दिक्रियो हती। गरीब मानस पासे काईज काम न होतु। ए रोज भिक्षा मांगी ने खातो अने खवरावतो। एक दिवस एने भिक्षा मा थोड़ो लोट मल्यो। एटले एने एनी पत्नीने कहिँ के दिक्रियो सुई जाए पछी वड़ा बनाव जे। रात पड़ी अने दिक्रियो सुई गई। पछी एमनी माए वड़ा बनाववा मांड्या। वड़ा बनावता गरम तेल मा लोट पड़े त्यारे छम्म एवो अवाज थाए। छम्म पची माय बिजू वडू बनावियू तो एनो चम्म अवाज सांभडी ने बिजी दिक्री जागी गई अने एने पर मापासे जई कहिऊं मा मने चम्म वडू माय ना चूटके एने वडू आपवू पडियू आम करता साते दिक्रियों एक एक वडू खाई लिधू एन ना बापने विचाराने एक पण वडू न मर्यू एतो गुस्से थाई गयो मांड मांड वडा खावा मरता हता अने दिक्रियों खाई गयी एतो साते दिक्रियोंने लईने जंगलमा मुकी आवयो छ बहनों तो एक ज़ाड पर चड़ी गई पन नानी बहन ज़ाड पर न चड़ी शकी ए दूर दूर दोडवा मांडी एने एक सरस मजानू मकान जोयू एने मकान मा अंदर जई जोयू तो खुब सारू सारू खावा पीवानू हतू ए तो एकदम राजी राजी थई गई नाचवा कुदवा लागी एने तरतज एनी छ बहनों ने बोलावी साते बहनों मकान मा रहवा लागी सारू सारू खाई पी ने एकदम गुलाबी अने तंदुरस्त देखावा लागी आ बाजु एमना बापने खुब पस्तावो थयो के अरेरे हुँ के वो बाप छू मारी दिक्रियों ए वड़ा खाधा एमा गुस्से थाईने एमने जंगलमा मुकी आव्यो मारी दिक्रियोंनू शु थतू हशे एतो दोर तो जंगलमा गयो त्या एने जोलू के एनी साते दिक्रियों एक सरस मकान मा आनंद थी रहती हती सारू सारू खाईपीने गुलाबी अने तंदुरस्त थाई गई हती एक खुबज खुश थाई गयो दिक्रियोंने भेटी पड़यो पची एने घणू बधू खावानू लिधू अने दिक्रियोंने लईने घरे आवी गयो